हेलो इस्टुडेंट्स वेलकम बैक टू दा चैनल हम लोग S.O.S.E के एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं क्लास 9 और 11 के लिए जिसमें मैंने एक test series स्टार्ट करी है जिसका नाम अभी मन्यू test series है और यह इसका आज थर्ड पार्ट है अगर आप लोगों ने पिछले दो पार्ट नहीं देखे हैं तो उस पार्ट को आप लोग जाके देख सकते हैं उनका जो लिंक है वो description में भी दिया है और आपको उपर में हम लोग करेंगे ठीक चलिए यहां पर आप लोग अपना first question देखिए first question है आप लोग का 3 5 11 14 17 21 यहां पर हमें कुछ नंबर दिये गए और इन नंबर पर हमें पूछता है कि कौन सा odd है ठीक है यहां फिर कि किस तरीके से आप लोग जो है वो नया नंबर जो है वो find out करे तो कौन सा odd होगा ध्यां से देखो यहां पर देखो 3 5 11 17 21 यह सारे के सारे कौन से है और नंबर है इवन कौन सा 14 और का मतलब अलग की बात करो मैं यहां पर सबसे अलग कौन है 14 है तो इसका answer क्या हो जाएगा C option हो जाएगा ठीक है चलिए second question देखिए second question है आपका screen पर 8 27 64 100 125 216 343 यह question है आपका इसमें भी बोलता है कि आपको odd number find out करना है तो odd कौन सा होगा यह देखो क्या इनके बीच में pattern क्या बनना है वो सोचने के में जरूरत है अगर मैं 2 का cube करूं तो 8 बन जाएगा 3 का cube करूं तो 27 8 का cube करूं तो 64 और यहां पर 100 जो है किसी क्यूब नहीं हो 5 का cube करूं तो 125 और यहां पर 6 का cube करने पर और यह 7 का cube करने पर तो यहां पर सबसे odd कौन सा हो जाता है हमारा 100 means आपका option G जो B है वो क्या है correct है इस तरीके से हमें ऐसे questions को पता करना है मैं अभी और कुछ questions कराने वाला हूं जिससे आपको idea मिलता रहेगा कि हम लोग ऐसे questions को put up कैसे करेंगे यानि कि हमें वहाँ पर क्या approach अपनी लगानी है और उससे पहले एक चोटी सी बात कहना चाहता हूं कि कुछ बच्चे जो है इस चीज को लेकर अभी भी doubt में कि सर क्या आप जो slayvers करा रहे हो slayvers सही है या फिर कहीं पर तो ऐसा defined दिया है क्या नहीं दिया ह वह आप हमें बता दो तो उसके लिए आप लोग चैनल पर जाएए कम्मुनिटी चेक करिए कम्मुनिटी पर मैंने एक पोस्ट डाला है उस पोस्ट को आप लोग ध्यां से पढ़ लेजिए जो की SOSC का ही official circular है जिसमें बकायदा लिखा गया है कि aptitude test ही होगा आप कुछ करा रहा हूँ जो मैंने syllabus में बता है उसके अलावा भी 5-6 topics में और cover up करा लूँगा ठीक है उसके लिए आपको परशान होने की जोत नहीं है बस आप लोग अपना काम करते जाओ ठीक हम लोग next अपने questions की तरफ आगे बढ़ते है next question है हमारा बच्चों यहां पर बोलता है third question देखिए 10 है 25 है 45 है 54 है 60 है और 75 है और 80 है ठीक है यह हमारे पास है इसमें हमसे पूछता है कि odd कौन सा तो देखो सभी में आपको 5-0 दिख रहा है ठीक है थोड़ा सा mind लगाना पड़ेगा जब आप लोग ऐसे question करोगे तो आपको समझ में आने लग जाएगा और जो direction वा उसके answers का PDF जो है वो नीचे है description में आप लोग जाना download करना और अपने answers जो है वो चेक कर लेना और जो आज हम लोग कर रहे हैं इसमें जो मैंने extra question दिये उसके answers आप लोग को रात को 9 बजे वाली वीडियो में मिलेंगे ठीक है और चैनल पे नहीं हो तो subscribe कर दो और वीडियो अच्छी लगी तो like भी कर देना और comment section में ज़रू बताना कि आप लोग को series जो है वो कैसी लगरी इस चीज का मुझे इंतजार रहता है और मुझे थोड़ा सा motivation मिलता है कि हाँ जो बच्चों से मेरी approach ठीक हो रही है और बच्चे जो है उस चीज को समझ पा रहे हैं ठीक है चलिए next है हमारा 396, 462, 572, 427, 671 और 264 ठीक है अब यहाँ पर हमें क्या करना है देखना है कि इसकी बीच में क्या pattern बनना है कुछ pattern बन रहा है अगर मैं हाँ देखूं 3 और 6 कितना और है 9, 4 और 2 6, 5 और 2 7, 7 और 4 नहीं बनेगा 6 और 1, 7, 4 और 2, 6 ठीक अब यहाँ पर बचा कौन सा वाला ये वाला बचा हमारा ठीक है means हमारा option 4, 27 कौन सा है बी तो आपका बी वाला जो है वो correct answer होगा थोड़ा सा आपको idea मिल जाएगा जब आप questions करोगे न जो PDF में questions भेजे हैं उसको ध्यान से करना इसलिए मैं answers आपको लेट भेजता हूँ अगर मैं answer पहले ही भेज दूँ तो आप लोग जो है वो तुरंत answer में से ही देख लेंग तो मैंने उस doubt को resolve कर दिया तो अगर आपको फिर भी से भी अगर कोई doubt होता है तो आप लोग उस doubt को अपना बता सकते हैं उस doubt को मैं solve करने की कोशिश करूंगा साथ के साथ एक बच्चे का direction वाले question का problem था उस question को भी अभी हम discuss करेंगे बिलकुल last में ठीक है चलो आगे हम ल 82, 605, 588, 611, 634, 617, 600 आप लोग यहां पर देखो क्या pattern बना है इन दोनों के बीच में कितना gap है 18 और 5 23 का gap है इन दोनों के बीच में कितना gap है 12 और 5 17 का इन दोनों के बीच में कितना gap है 12 और 11 23 का इन दोनों के बीच में कितना gap है 34 minus 11 3 और 23 ठीक है यहां पर 23 इन दोनों के बीच में कितना gap है 17 का है इन दोनों के बीच में कितना gap है ठीक है यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो आपको मिलेगा 17 का gap तो अगर हम लोग यहां पर बात करें एक बार यह प्लस 23 हो रहा है यहां पर बढ़ रहा है और एक बार ये मेंस हो रहा है यानिकी 18 से मानश 17 हो सब ही आया आजैने ऐसा फोर्टी ओछ Epic आए और उप्शुन करना चाइए था रहा यहां निकाओ इस चाहिए था फोरी सब्सुन आगे चलिए आगे देखते हैं हम लोग कभी-कभी बच्चो कोई-कोई क्वर्शन में मिस स्प्रिंटिंग हो जाती है तो आंसर जब मैं भेजता हूँ तो मिस्प्रिंटिंग ओ जाती लेकिन आप से कोशिश करूँगा कि वो गल्ती ना बाकि अगर फिर भी आपको डाउट है तो आपको कमेंट सेक्षिन में पूछ लेना चलो next question देखो यहाँ पर हमारे पास 22, 33, 66, 99, 121, 279 और 594 ठीक है यह हमारे पास है इनमें क्या pattern है 11 का क्या है यह 11 से divided हो जाएगा ये भी 11 से divide हो जाएगा ये भी हो जाएगा ये भी हो जाएगा और 279 होगा होगा नहीं होगा तो इसका मतलब है कि यह यहाँ पर और 5 7 5 94 को भी करके देख लो 11 से 11 5 जा 55 4 और 4 याने कि यह भी हो जारा है तो बचता कौन सा है 279 तो आपके यहाँ पर क्या होगा 279 याने कि सी ओप्शन जो है वह आपका राइट है आगे करें चलो आगे नेक्स कोशन हम लोग देखते बच्चों नेक्स कोशन देखे 8 13 21 32 47 63 83 यह आपका कोशन है इसमें हमें क्या देखना है मतलब क्या चेंज है कोई पैटरन में कोई गलती अगर देखू यहाँ पर 13 से इसमें जाने पर 8 है ना और यहां से यहां तक जाओंगा तो कितना हो जाएगा 11 यहां से यहां तक जाओंगा तो कितना हो जाएगा हमारा 7 और 8 15 हो जाएगा तो यहां तक क्या पैटरन चला था प्लस 3 किया मैंने यहां तक क्या किया फिर से प्लस 3 किया तभी 8 3 11 हुआ तो 5, 8, 11, 14, 17, 20 यह pattern बनना चाहिए यहाँ पर क्या है 15 आ जा रहा है तो मतलब 47 हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर odd हो जाएगा यह option आपका सही answer होगा ठीक है चलो आगे देखो यहाँ पर नया question हमारे पास है यहाँ पर 1, 8, 27, 64, 124, 216, 343 ठीक है अगर आपको square बगरा cube याद होंगे तो बड़ी एसानी सो जाएगा 1 का cube 1, 2 का cube 8, 3 का cube 27 और 4 का cube 64 और यह तो किसी का नहीं है यह 6 का cube है और यह 7 का cube है तो इसका मतलब 124 यहाँ पर different answer है और कौनसा option है D वाल आपका option है ठीक है चलो आगे देखते हैं हम लोग next question बच्चों देखो इस screen पर next question है आपका 16, 33, 65, 131 और 261 तो पूछा है यहाँ पर next number कौनसा होगा ठीक है यहाँ देखो अगर मैं 16 को 2 से multiply करूँ और प्लस 1 करूँ तो कितना जाएगा 33 इस वाले नंबर को 33 को अगर मैं 2 से multiply करूँ माइनस 1 कर दूँ तो कितना जाएगा 65 इस वाले नंबर को क्या करूँ 2 से multiply प्लस 1 कर दूँ तो 131 आ जाएगा इस वाले नंबर को अगर मैं 2 से multiply करूँ और इसमें माइनस 1 कर दूँ तो मेरा कितना जाएगा 261 क्योंकि 262 हो जाएगा माइनस 1 261 तो हमारा पैटर्न सही चल रहा है हमने एक बार डबल मतलब 2 से multiply किया प्लस 1 किया 2 से multiply किया माइनस 1 किया 2 से multiply प्लस 1 फिर माइनस ऑल्टर्नेट चल रहा है तो अगला नंबर हमारा 261 है तो 261 को आप 2 से multiply करो प्लस 1 कर दो तो कितना हो जाएगा 522 और 1 523 आपका 523 कौन सा वला option है आप ए वला option है यानि कि आपका ए आंसर जो है वो करेक्ट होगा ठीक चलो आगे देखते हम लोग कैसी लग रही है टेस्स सीरीज बताना question करने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है next question बच्चों आप लोग के screen पे देखिए next question में बोलता है 10 5 13 10 16 20 19 और next आपका कौन सा number होगा ठीक है यह हमें पता करना है pattern देखो इनकी बीच में क्या pattern मन रहा है प्लस 3 प्लस 3 प्लस 3 यानि के alternate छोड़के प्लस 3 और यहां पर multiply हो रहा है 2 से और यहां से भी 2 से multiply हो रहा है तो next जो होगा वह 2 से multiply होगा तो क्या answer हो जाएगा 40 हो जाएगा ठीक है क्योंकि 20 को 2 से multiply करोगे दो 40 और कौनसा option है आपका बी option है अगला question अगला question इस screen पर देखो 1 4 9 16 25 36 49 बच्चो वाला question है बच्चो वाला ठीक है 1 का square 2 का square 3 का square 4 का square 5 का square 6 का square 7 का square 8 का square ठीक है तो 64 कौनसा answer है आपका सी वाला ठीक है बच्चों वाला कोशन नेक्स है आपका यह देखो यह कोशन थोड़ा सा मज़ेदार है कोशन देखिए आप लोगी स्क्रीन पे 7, 8, 18, 57, 228, 1165, 6996 ठीक है अगर मैं हाँ पे देखूँ तो क्या पैटन बनेगा पहले वाले के लिए 7 बन जा 7 प्लस 1 तभी तो 8 आया यहाँ पे 8 टू जा 16 प्लस 2 यहाँ जिससे से मल्टिप्लाई कर रहे हैं और उतने को ही एड करोगे तो कितना आ जाएगा आपका 18 आ जाएगा 18 त्री जा अब आप 3 से मल्टिप्लाई करोगे और प्लस 3 करोगे 54 और 3 57 तो जब देखिए यहां पर हमने 18 को क्या किया 3 से मल्टिप्लाई किया और उसमें प्लस 3 कर दिया ठीक अब नेक्स देखिए 228 है आपके पास सॉरी 57 है 57 को आप 4 से मल्टिप्लाई कीजिए और 4 एड कर दीजिए तो हम लोग यहां पर करते है 57 को 4 से मल्टिप्लाई 740 28 का यह 2540 22 22 22 आया और 4 एड कर दो के तो कितना जाएगा इसके अंदर 4 एड करने पर आ जाएगा 3 32 तो यहां पर डिफेरेंट आंसर आ रहा है 3 32 आना चाहिए लेकिन यहां पर आप्शन कितना है 228 यहां पर डिफेरेंट कौन सा हुआ आपका 228 औ आप लोग का आपकी स्क्रीन पर यहां पर नेक्स कोशन जो है वह हमारा 1 1 2 6 24 96 7 20 ठीक है अब इसमें हमारा क्या पैटन कर रहा है वो भी हम लोग देख लेते हैं अगर मैं 1 की 1 से मल्टिप्लाई करो तो कितना आ जाएगा ठीक है 2 आ जाएगा और 2 की 2 से मल्टिप्लाई कर यहां पर हम लोग जैसा पैटन देख रहे हैं कि क्या हुआ इसकी से मल्टिप्लाई 3 से हुई और जब हम लोग 6 की मल्टिप्लाई 4 से करेंगे तो 24 आ जाएगा और 24 की मल्टिप्लाई हमें 5 से करनी पड़ेगी और देखते हैं कितना आता है 5 4 20 2 5 2 10 11 12 कितना आ रहा है 12 आ और यहां सॉरी 120 आ रहा है यहां पर कितना है 96 और 96 वाल आप्शन कॉल सा है B यानिके आपका B आंसर जो है वो राइट होगा ठीक लास्ट कोशन हमारा सबसे लास्ट कोशन 196 169 144 121 180 और 64 यहां पर पैटन देखो मैंने बोला था स्क्वार और क्यूब याद होंगे कोशन मज चाहिए 14 का स्क्वार 13 का 12 का 11 का टैन का ठीक है यह क्या हुआ यहां पर 80 बना चाहिए था 80 है क्योंकि यह 8 का हो जाएगा तो बीच में 9 आना चाहिए था लेकिन यह 9 का स्क्वार नहीं है तो 80 वाला उप्शन कॉन सा है आपका यह वाला तो यह आपका क्या होगा राइट होगा यहां पर इसी के साथ हम लोगों ने बच्चो अपनी आज थर्ड टैर सीरीज जो है कंप्लीट कर ले इसके पीडिएफ जो है आपको वो लिंक में नीचे मिल जाएंगे आप लोग जाके अपने आंसर चेक कर लेना लेकिन रात को 9 बचे ठीक है पहले ही मत कमेंट सेक कर लो अब ठीक है लेकिन एक कोशन और जो बच्चे ने बूला था किसरा डायेक्षन का प्रोब्लम है मेरा फिर्स्ट को अगे यह कोशन को एक बार शॉट आउट कर आदो चलो हम देख लेते हैं एक बार उसक्वशन को कि कह कि आपकी जो हो प्रॉब्लम हो दूर fen मेरा इस हम नाम नहीं दे रहे हैं किसी को भी और यह दोनों कब बात करतें morning में morning में sun किधर होगा east इधर होता है तो morning में sun इधर होगा और ये बोलता है यहां पर इसका left किढ़र इदर तो बनी नहीं सकता यानि किşाल अगर शूरज इधर होता तह परपशाई इधर लाए लोग बनती न तो यहां पे सूरज इधर है तो पर्चाही किसकी बनेगी इसकी बनेगी तो क्यों हो जाएगा विशाल रहीगों यह कौन हो जाएगों उदय हो जाएगा यहां पे clear अभी यहां पे उदय हो गया तो इसके left में बने यानिक के परचाई तो जहिर सी बात इधर बने गी left में और फिर उदय की direction क्या हो जाएगी हमारी north हो जाएगी पिछले question में जब मैंने पहली सीरीज कराई थी तो उसमें मैंने इसका अंसर गलती से आप लोग को वेस्ट बता दिया था इसके लिए सौरी थोड़ा सा प्राब्लम हो गई थी ठीक है बाकि आप लोग इस आंसर को ठीक कर सकते हैं और अपनी प्राब्लम को शॉट आउट कर सकते हैं बाकि हम ल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी तरीकी से पढ़ते रहिएगा तयारी करते रहिएगा